हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे, अपनी लाइफ में अच्छा कर रहे होंगे। I hope आपकी लाइफ में ढेर सारी खुशियाँ आ रही होंगी, ढेर सारी मैनिफेस्टेशंस आप कर रहे होंगे, ताकि जो भी आप अपने लाइफ में पाना चाहते हैं वो आपको मिले। और बिल्कुल करते रहिए। ज़रूरी नहीं है कि हमें आ, अपने एफर्ट से, अगर होता ना कि वर्क भी कर रहे हैं, दुआ भी कर रहे हैं, ताकि हमारी चीज़ें हमें और जल्दी अचीव कर सके, यूनिवर्स तक हमारी विशेष जो है पहुंच सके, उन्हें समझ आ सके कि हाँ ये डेस्परेट है अपने चीज़ों के लिए। ओके, तो अभी हम देखेंगे कि आपके पर्सन का आज का मैसेज क्या है आपके लिए, वो क्या मैसेज आपको देना चाहते हैं, ये हम देखने की कोशिश करेंगे। आप लोग अपने अपने पर्सन को याद कर लें, उनका नाम मन में ले लें ताकि एनर्जीज कनेक्ट हो सकें आप लोगों से, ज़्यादा से ज़्यादा रेजोनेट हो सकें। Okay, justice, ten of wand, fool, okay, devil. यहाँ पर पहला मैसेज अगर देखिए, लाइन से मेजर आर्काना आए हुए हैं खाली टेन ऑफ वॉन्ड को छोड़कर, तो उनके आपके लिए जो मैसेज है आज के वो बड़े मैसेजेस हैं, बड़े डिसीजंस हैं उनके लिए। आ, पहला मैसेज आपके लिए ये है कि मैं बैलेंस करने की कोशिश कर रही हूँ या कर रहा हूँ अपनी करंट सिचुएशंस को लेकर, क्योंकि यहाँ पर क्या है, डिफ़िकल्टीज़ है उनकी लाइफ में काफ़ी ज़्यादा। मुझे लग रहा है वो डिफ़िकल्टीज़ का सामना कर रहे हैं अपने अपने प्रेजेंट लाइफ में। बट यहाँ पर सबसे पहला मैसेज है आपके लिए कि मैं बैलेंस करने की कोशिश कर रहा हूँ या कर रही हूँ अपनी करंट सिचुएशंस में, करंट लाइफ में, प्रेजेंट लाइफ में जो भी चल रहा हो, जिसके लिए आप लोग रीयूनाइट नहीं हो पा रहे हैं, जिसके लिए आप लोग अलग हो गए हैं, या उनकी पर्सनल जो लाइफ है उसके वजह से इफ़ेक्ट पड़ रहा हो आपकी लाइफ में, तो ये उस चीज़ के लिए मैसेज है कि मैं बैलेंस करने की कोशिश कर रही हूँ या कर रहा हूँ सिचुएशंस को ठीक करने के लिए। मुझे एक क्लैरिटी चाहिए, वो मैं क्लैरिटी ढूंढ रही हूँ या ढूंढ रहा हूँ या मुझे चाहिए वो मुझे, उसके लिए मैं मेहनत कर रही हूँ या मुझे वो बैलेंस करना है जिसके लिए मैं पूरी कोशिश में हूँ। ओके, साथ ही साथ यहाँ पर मैं एक बात और भी बता दूँ कि आपके पर्सन को ये मैसेज है आपके लिए कि मैं जस्टिस करूँगा, मैं आपको न्याय दूंगा, लेकिन पहले मैं अपनी चीज़ों को मैनेज कर लूँ, मैं आपके साथ वापस आऊँगा। या कोई रीज़न से आप लोग सेपरेट हुए हैं या आप आपके सामने कोई ऐसा वजह आई हुई है जिसकी वजह से यहाँ पर आप लोग एक नहीं हैं या बिछड़ गए हैं, कोई बात ऐसी है जिसकी वजह से आपको बिछड़ना पड़ा, तो यहाँ पर आपके पर्सन का मैसेज है कि मैं वापस आऊँगा, लेकिन मैं आपके साथ जस्टिस भी करूँगा, आपका दिल नहीं दुखने दूँगा, लेकिन मुझे अभी यहाँ पर सिचुएशंस को बैलेंस करना बहुत ज़रूरी है। ये पहला मैसेज है आपके लिए। और वो उनका एक मैसेज ये भी है कि जितने भी उनके पास प्रॉब्लम्स हैं, बर्डन्स हैं, ज़िम्मेदारियां हैं, वो उन्हें निभाना चाहते हैं, वो उन्हें निभा रहे हैं, उन्हें ख़त्म करना चाहते हैं। जितनी भी ज़िम्मेदारियां हैं उन्हें बखूबी हैंडल करके प्रॉब्लम सॉल्व करके, अननेसेसरी जो चीज़ें हैं उन्हें ख़त्म करके एक कंप्लीशन ढूंढ रहे हैं, जिसके चलते जब वो कंप्लीशन आएगा, वो चीज़ें फिनिश होंगी, प्रॉब्लम सॉल्व होंगी, तभी तो वो आगे बढ़ पाएंगे, आपकी तरफ जस्टिस कर पाएंगे, आपके लिए न्याय कर पाएंगे, आपकी तरफ आगे बढ़ पाएंगे और आपके साथ न्यू बिगनिंग्स कर पाएंगे। आई मीन नई जर्नी जो है अपनी लाइफ की वो शुरू कर पाएंगे। तो ये भी एक मैसेज है आपके लिए कि वो ये कहना चाहते हैं आपसे कि मैं जितनी भी पॉसिबिलिटीज़ हैं वो मैं कर रही हूँ या कर रहा हूँ अपनी चीज़ों को जल्दी से जल्दी फिनिश करने के लिए, कंप्लीशन लाने के लिए, ख़त्म हो जाएं ताकि वो प्रॉब्लम्स और मैं फटाक से आपके साथ रीयूनाइट हो सकूँ, न्यू बिगनिंग कर सकूँ, लाइफ में अपनी नई जर्नी शुरू कर सकें और उसमें खुशियाँ ला सकें। पास्ट में अगर कुछ प्रॉब्लम्स रही हैं आपके बीच में, उनके बीच में कुछ डिफ़िकल्टीज़ रही हैं या आपके पर्सन की कुछ बैड हैबिट्स रही हैं, तो उन चीज़ों को उन्हें समझ आ रहा है। एक मैसेज ये भी है कि हाँ मुझे पता है मेरी कमियां क्या हैं या मेरे अंदर क्या बुराइयां हैं या मेरे मैं किन चीज़ों से मैं सुधार सुधार चाहिए मुझे, या आ, कौन सी ऐसी नेगेटिविटीज़ हैं जिनकी वजह से हम आ, इन, इस पर काम नहीं कर पा रहे हैं, आपके साथ एक नहीं हो पा रहे, उस, उसे भी मुझे समझ आ रहा है। ये एक भी ये भी एक मैसेज है कि मैं मुझे उसे भी समझ पा रही हूँ या पा रहा हूँ कि हाँ मुझे ये ये चीज़ें भी ठीक करनी, शायद मेरे अंदर भी ये ये कमियाँ हैं, तो मुझे उससे भी बैलेंस करना है, उसे भी ठीक करना है। साथ ही साथ एक मैसेज ये भी है कि हम जितनी जल्दी हो सके मैं ये सारे प्रॉब्लम्स को ख़त्म करके आपकी तरफ आगे बढ़ूंगी या बढ़ूंगा और हम एक अच्छा समय एक दूसरे के साथ बिताएंगे या मेरा मन है आपके साथ बिताने का। ये आज के मैसेजेस हैं आपके लिए कि वो आई I mean mean, वो पूरी कोशिश करके आपकी तरफ आगे बढ़ना चाहते हैं, आपके साथ वापस से वो सिचुएशंस जो आ, नहीं आपके बीच में जम रही थी उन्हें सही करके आपके साथ एक अच्छा समय बिताना चाहते हैं, क्वालिटी टाइम स्पेंड करना चाहते हैं। ये भी एक मैसेज है आपके लिए। अगेन देखिए मैं कहा ना कि वो ख़त्म करना चाहते हैं जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं, वो मैसेज आपके लिए दे रहे कि मैं मैं फ़ाइट कर रहा हूँ। ये देखिए यहाँ पर कंप्लीशन का कार्ड आया हुआ, यहाँ पर अगेन फाइटिंग, फाइट कर रहे हैं, लड़ रहे हैं अपने आप को स्टेबल करने के लिए, अपनी चीज़ों को इम्प्रूव करने के लिए, अपने चीज़ों को बताने के लिए, कहने के लिए, अपनी बात रखने के लिए या अपने जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उनका डट कर यहाँ पर सामना कर रहे हैं। और यही मैसेज है आपके लिए कि ताकि मैं यहाँ पर अड़ा रहूँ, खड़ा रहूँ या खड़ी रहूँ, और ताकि ये जो बर्डन्स हैं, ये जो एक्स्ट्रा लोड है, एक्स्ट्रा लोग हैं जो कि उनको परेशान करते हैं या उन्हें गिराने की कोशिश कर रहे हैं या मेरी बात नहीं मान रहे हैं या मेरे आड़े आ रहे हैं जो कि मुझे प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं, उन सब से मैं निपट सकूं, तब जाकर मैं आगे बढ़ सकूं, मुझे कोई गिरा ना सके, मुझे कोई हिला ना सके। तो एक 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 हेल्दी बाउंड्री भी यहाँ पर अपने आसपास वो सेट करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि उन्हें कोई दोबारा से वो चोट ना पहुँचा सके या दोबारा से उनको परेशान ना कर सके। आ, ये मैसेज है आपके पर्सन का। यहाँ पर अगेन वर्ल्ड का कार्ड आया हुआ है, तो फिर से चौथा नंबर, चौथा कार्ड आया हुआ है मेजर आरकाना का। डेफिनेटली यहाँ पर आपके पर्सन का मैसेज है कि वो आपके साथ एक नई रीत शुरू करना चाहते हैं, पुराने सारी चीज़ों को कंप्लीशन करना चाहते हैं। न्यू बिगनिंग का भी यहाँ पर कार्ड आया हुआ है। अगेन यहाँ पर न्यू बिगनिंग करके आपके साथ अपना लव, अपनी बातें, अपनी चीज़ों को शेयर करना चाहते हैं। अपनी इन सारी चीज़ों को क्लोज़र देकर जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनको बिग बिग क्लोज़र देना चाहते हैं कि बस ख़त्म हो जाए, किसी तरीके से सिचुएशंस हैंडल हो जाएं, निकल जाऊँ मैं इन प्रॉब्लम से जो भी मेरे आड़े आ रही हैं, जो भी मेरे सामने हैं, जो भी मैं फेस कर रही हूँ या कर रहा हूँ, ताकि मैं अपने लाइफ में एक नए स्टार्टअप में जा सकूं, अपने पर्सन के साथ जा सकूं, उसके साथ अपनी बातों को कह सकूं, अपना प्यार दिखा सकूं, मेरी विशेज़ जो हैं वो पूरी हो सकें और, और अपनी चीज़ों को बेहतर कर सकें। ये मैसेज है यहाँ पर आपके पर्सन का। ओके, हायरोफेंट में शफल कर रही थी तो ये पॉपअप भी हो रहे थे। अगेन मेजर आरकाना आया हुआ है। यहाँ पर कुछ लोगों के पर्सन का ये भी है कि सब कुछ ठीक करके आपके साथ आगे बढ़कर आपके लिए शादी, कमिटमेंट, सगाई जो भी आप मांग रहे हैं वो आपको पूरा कर सके। जो भी प्रॉब्लम्स हैं यहाँ पर शादी की या एज ग्रुप की या मैरिड अनमैरिड की या समाज की जो प्रॉब्लम्स हैं, इंटरकास्ट मैरिड है, लोग क्या कहेंगे, ये है वो है, ये जितने भी हर्डल्स हैं उन सारी हर्डल्स को ख़त्म करके यहाँ पर आपके लिए बढ़ना चाहते हैं। इसीलिए उनका ये मैसेज है कि आपको, आ, आपको वो जस्टिस दे सकें, क्योंकि पहला कार्ड ही जस्टिस आया, वो जस्टिस दे सकें, लेकिन उसके लिए यहाँ पर ये सब चीज़ों को ख़त्म करके तब मैं आगे आऊँगी या आऊँगा। तो ये मैसेज है आज के उनके कि आपके लिए बहुत कुछ करना चाहते हैं, लेकिन उसके लिए उन्हें समय चाहिए, समय लगेगा और वो अपनी चीज़ों को मैनेज करके आगे बढ़ेंगे ताकि आप और वो एक हो सकें और सब कुछ आप लोगों के बीच में ठीक हो सके। सही गाइडेंस भी वो ले रहे हैं, लोगों की हेल्प भी ले रहे हैं, अगर किसी की ज़रूरत पड़ रही है तो ये भी कर रहे हैं। ओके, सो ये हैं आपके पर्सन के आज के मैसेजेस। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को subscribe कर लीजिएगा। general reading है, collective reading है, timeless reading है, हर बात हर किसी से रेजोनेट करे ज़रूरी नहीं है। Thank you so much, take care all of you, bye bye.